हेलो फ्रेंड्स वेलकम टो इंडियने स्टडी इंडियने स्टडी पर आपका स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोग लिए सम्मिधान कॉंसी ट्यूशन का इंपोटेंट टेस्ट लेकर क्या आजा हूँ क्योंकि दोस्तो कल भी मैंने आप लोग के लिए सम्मिधान का टेस्ट प्रोवाइड करवाया और कई बच्चों का वहाँ पर कमेंट आया कि सर आप सम्मिधान के टेस्ट को कंटिनूर करिए क्योंकि यहां से questions आपको जादा तो नहीं हाँ 4-5 questions तो देखने को मिलेंगे क्योंकि पुलिस के कोई भी exam हो तो यहां से questions आता ही है और मैं उन questions को लेकर के आया हूँ जो आपके jail order के लिए बहुत जादा important है तो आप लोग जरूर से इस वीडियो को देखिएगा और आप सभी लोग जानते हैं कल मैंने community पे पोस्ट किया था कि योगी जी ने एलान कर दिया है कि अगले 6 महीने के अंतरकत जितनी भी बरतिया उनको complete कीजिए तो jail order का आपका जो exam है अब आपका December में बिल्कुल निस्चित रूप से तैय कर दिया गया है आप ये समझ लीजिए कि अब इसके बाद कोई date आगे नहीं बड़ेगी UPSI इसलिए लिखा है क्योंकि vacancy अब बहुत जल्द आने वाली है क्योंकि लगवख हर छेतर में vacancy आई रही है आप सभी लोग जानते हैं UPSI में UPSI की vacancy काफी दिनों से पोश्ट पॉंड होती हुई आ रही है लेकिन अब मुझे यकीन है कि बहुत जल्द आ जाएगी और आप सभी लोग जानते हैं कि बेवेक सर एक्जाम पूर के जो बेवेक सर हैं उनके द्वारा लखना उचलो एक आंदूलन चलाये जा रहा है तो उसमें अगर आप आसपार के छेतर में रहते हो तो जरूर से participate कीजिए वो भी आइंसा को अपनाते हुए ठीक है और वो चीज उन्होंने खुद वीडियो में बताई हुई है तो आप उस वीडियो को जरूर से देख लीजिएगा बेवेक सर वाली तो पहला कोसंस दोस्तों आपके सामने भारतिय सम्मिदान को अपनाया गया तो भारतिय सम्मिदान को अपनाया गया किसके द्वारा तो सम्मिदान सवा के द्वारा ही अपनाया गया था ये पहला ही ओपसंस आपका विर्कुल करेक्ट हो जाएगा समिधान सवा ने भारत के समिधान को कब अंगिकरित किया या कब सुईकरित किया बाद बरावर में मैं थोड़ा चोटा कर देता हूँ क्योंकि यहाँ पर सारी चीज़े आपकी छूट रही है समिधान सवा ने भारत के समिधान को कब सुईकरित किया था तो कब किया था 26 नवंबर 1949 को ये अंगी करित की बात हो रही है तो इसलिए आप पहला उपसंस लगाएंगे और लागों की बात होती तो 26 जनवरी 1950 ठीक है पता है आपको नैक्ष्ट कोस्तांस भारते सम्माइदान सभा के परतम दिन के अधीवेशन के अध्यक्ष्ता किस ने की थी जल्दी बताएए तो आप का जो सही आंसर हो जाएगा वे हो जाएगा आपका आप्सन नमबर A सची दैनन सिना इसलिए ही इन्हें आएस्ता यद्द्द्द्द्द कहते हैं इसके बाद डॉक्टर राजिन पिरसाद बन गए थे लेकिन जब सम्मिदान सवा की पिरतम अधिवेशन हुआ था तो उसमें कोई इस्ता ही अध्यक्स था नहीं तो इसलिए इने आइस्ता ही अध्यक्स बना के बोल दिया कि भाईया आप कर लो इसकी अध्यक्स था ठीके ना सम्मिदान सवा के समिदान सवा का पिरतम अधिवेशन काहा हुआ था जल्दी बताओ तो पहला अधिवेशन कहां पर हुआ था यह समिदान सबाका का दिली में हुआ था कहा पर दोस्तों दिल्ली में अच्छा और कब हुगा था पता होना चाहिए 9 दिसंबर 1946 में ठीक है तो ये भी डेट कभी कभी पूछ लिया जाता है तो आप याद कर लो इसको ठीक है और अध्यक्स न मैंने बताई दी इस डॉक्टर सचितनन से ना ने की थी ठीक है रेक्स कोसंस आपके सामने नेक्स्ट कोसं है कि भारत की आजादी के समय इंग्लेंड में किस पार्टी की सरकार थी इंग्लेंड की बात हो रही है भारत की आजादी लगवग 1947 की बात हो रही तो कौन सी पार्टी थी लेवर पार्टी तीसरा options बिल्कुल correct next questions किस अधिनियम की प्रमुक विसेस्ता है प्रांति ये स्वायतविती तो कौन से अधिवेशन की तो सही answer हो जाएगा भारत सरकार अधिवेशन या भारत सरकार अधिनियम 1935 दूसरा options जो है वो आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा correct हो जाएगा लगवक 50% से जो आधि हमारा जो सम्मिदान है आज वो यहीं से लिया गया है भारत सरकार अधिनियम 1935 से ठीक है ना और फिर अलग अलग देशों की जो अच्छी बात हैं वो हमारे सम्मिदान में समायत हैं ठीक है सम्मिदान सबा किसके दोरा या किसके अनुसार गटित की गई तो किसके दोरा गटित की गई थी कैबिनेट मिसन योजना के तहत पहला ही ओप्सन्स जो है वो आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा correct हो जाएगा समिधान सबा को किसने मूर्त रूप प्रदान किया तो किसने किया था तो आपका सही आंसर हो जाएगा जवारलालनेरू तीसरा आपसंस बिर्गलो करेक्ट मारानी विक्टिरिया को भारत की सामागरी नियुक्त किया गया कब तो कब किया गया तो आपका सही आंसर हो जाएगा 1858 यानि कि इस questions का तीसरा options correct Marley Minto Sodaar Bill किस वर्स पारित किया गया Most important questions तो यह किस वर्स पारित किया गया तो यह 1909 में पारित किया गया तीसरा options बिल्गुल correct Next questions Regulating Act पारित किया गया कब तो Regulating Act कब पारित किया गया तो सही आंसर हो जाएगा आपका 1773 में मैं कहा रहा हूँ कि इस वीडियो से आपको आपके exam में एक ना एक questions जरूर देखने को मिलेगा यह बात को धियान रखना ठीक है लिकिस सम्मीदान की अब दानला ने सर परतम कहां जन्म लिया तो लिकिस सम्मीदान की अब दानला ने सर परतम कहां पर जन्म लिया फ्रांस में दूसरा options बिलूर करेक्ट और विर्टेन का जो सम्मीदान है वो आले के सम्मीदान है इस बात को भी धियान रखना और सबसे बड़ा सम्मीदान लिकित रूप से भारत का है तो लिकित की बात को रहे तो जब लिकित की बात बोले तो किस देश का है भारत का और अगर लिकित की बात बोलें तो ब्रटेन तो इस बात को ध्यान रखना ठीक है 42 में सम्मीदान संसुदन कब हुगा था 1976 याद कर लो इसको मिनी Constitution भी कहते हैं ठीक है न Next questions आपके सामने भारतिय संगबाद को किसने सहकारी संगबाद कहा किसने कहा तो यह कहा आपका जी ओस्टिन तीसरा आप्संस बिल्कुल करेक्ट है नेक्स्ट कोछान साँपके सामने भारतिय सम्मीदान की सरचना किस प्रकार की है अब याली मैंने आपको बताया किस परकार किया है कुछ एकात्मक और कुछ कटोर तीसरा ओपसंस बिल्कुल करेक्ट है ठीक है ना भारतिय सम्मिदान का अभी बाबा कौन है यानि की पिता तो कौन है तो आपका सही आंसर हो जाएगा राश्ट पती तीस चोथा ओपसंस जो एवो आपका ब्रुगर क्या हो जाएगा करेक्ट हो जाएगा भारतिय राजनिति या राजनितिक विवस्ता में इन में से कौन सरवोच है सरवोच ने आले समिधान धर्म या संसद तो सरवोच कौन है सरवोच है सम्मिदान अच्छा पूछे कि सम्मिदान को सक्ति कौन परदान करता है तो भारत की जनता इस बात को भी ध्यान रखना ठीक है अगर लोकतांतर दरश्टी से देखें तो जो जनता जो है वो सर्वोच है लेकिन जनता के दौरा सम्मिदान को सक्ति परदान की जाती है देश से लिया गया है देखो संगबाद की अब दालना हो रही है तो संगबाद कहां से लिया गया है तो आपका जो सही आंसर होगा वह होगा आपका कनाडा कनाडा से लिया गया संगबाद दूसरा आपसंस बिलुकर करेक्ट नेक्ष्ट कोसंस भारत का संसधिय प्रणाली प् ब्रिटेन से ली गई है ठीक है ना तो देखो मैं आपको और चीजे भी बता दूँ कि ब्रिटेन से क्या क्या लिया गया है क्योंकि देखो यहां से कोसंस आपका पूछा ही जाता है ठीक है ना जब भी आप सम्विदान का कोई टॉपिक उठाओगे तो यह टॉपिक जो है व कैक जो है और लोक से वायोग यह भारसरकार अदिनियम से लिए गए ब्रिटेन की बात हो रही तो देखो संसदिय परणाली ली गई ठीक है एकल नागरिकता ली गई उसके बाद बिदी का सासन लिया गया ठीक है उसके बाद मंत्री मंडल विवस्ता भी ली गई ठीक है तो राज की नीती नेजगतात्व लिया गया है दच्छन अफरीका से समिदन संसुदन लिया गया है फ्रांस से जो फ्रांस की किरांती में जो नारा दिया था समानता सरवोत्ता बंदोतव और गलतंत्र यह सभी फ्रांस से लिया गया है जर्मनी से आपातकाल और आपातकाल के स नामान सन्रक्षण वाक कहां से लिया गजा है तो यह जो वाक कहना यह कहां से लिया गजा है तो यह लिया अपका अमेरिका से पेलाई options बिल्कुर correct है next question से आपको कि राज के नीती निततब कि इस देश के सम्मिदान से लिया गए है बताया भी आली इसलिए तो रिवाइस करवा दिया उसको छोटा सा जो ओडियो के लिए पर उसको बार बार सुनना दो बार तीन बार सुन लोगे ना याद हो जाएगा आपको इन questions को फिर छलती साथ जाएगी जे सारी questions आपके ठीक है ना संसदी है सासन ने पिलनाली सरप्रतम किस देश में विक्सेत हुए जल्दी बता दो किस देश में विक्सेत हुए बिल्कोल ठीक सही आंसर हो जाएगा बुरेटेन तीसरा options correct next question बारत में collector का पद आपने बेसिक सासन के उधार लिया गया है कहां से collector का पद तो कहां से उदार लिया गया है इंगलेंट से तीसरा ओप्संस जो है वो आपका बिल्गल करेक्ट है नेक्ष्ट कोसंस अद्याक्षमत साहसन का उद्यासर परतम किस देश में हुगा जल्दी बताओ तो किस देश में हुगा था तो आपका सही आंसर हो जाएगा ओप्सन नमबर भी संयुक्त राज अमेरिका दूसरा ओप्संस बिल्गल करेक्ट है नेक्ष्ट कोसंस भारत में बैद प्रवुसत्ता नहेत है तो भारत में बैद प्रवुसत्ता किस में नहेत है तो ये हमारे देश के राश्ट पती में नहित है, राश्ट पती में? नहीं भईया, समिधान में होगा, ध्यान रखना बैद परियूसता जो है, वो समिधान में नहित है, यानि कि तीसरा options जो है, वो आपका बिलूगर correct हो जाएगा कई लोग राश्पती सोच रहे होंगे इसलिए तो मैंने बोला था भारत में सरवोच माना जाता है क्या तो भारत में सरवोच माना जाता है आपका सम्मिदान को और सम्मिदान को सक्ती कहां से मिलती है जनता से तो ये भी दियान रखना और लाश्ट कोसंस भारतिय सम्मिदान की कुल कितने भाग हैं तो आपका सही आंसर हो जाएगा बाइस भाग हैं तीसरा ओपसंस जो है वो आपका विल्कुल क्या हो जाएगा करेक्ट हो जाएगा तो दोस्तों यह थे Constitution यानि कि सम्मिदान के 30 important questions जो कि आपके आने वाले exams यूपी जेल वोडर और यूपी एसाई के लिए तो मोस्ट इंपोटेंट है अब रेल्वे गुरूप डी वाली रेल्वे एंटीपीस वाले डैरी प्रेस कॉंस्टेविल वाले सभी लोग इस वीडियो को देख सकते हैं क्योंकि जीके जो है वो हर competitive exam का part होता है हाँ किसी में level थोड़ा ज़्यादा होता है किसी में level कम होता है यह जो questions है वो यूपी जेल वोडर के लिए तो आपके selected NTPC और railway group D के लिए तो most important है ठीक है अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो इसका part 2 जो है वो कल provide कर वादूँगा मैं ठीक है तो start questions हो बोलें क्यों की मुरूजन यसी तरह की वीडियो से आप लोग लिए लात रहता हूं नमस्कार दोस्तों जै हिंद जै भारत